इसके अंदर में जो प्रॉब्लम था वो था रायम का दिक्कत इसमें यह वाली रायम लगी थी और कभी भी याद रखना कि सेम फ्रिक्वेंसी की रायम डालना है इसमें लगी है 2GB की DDR 2 RAM और अलग-अलग हाइनिक्स की है और वह दूसरी है तो कभी भी रायम डालना तो सेम कंपनी सेम फ्रिक्वेंसी की डालना नहीं तो फिर आपको आपका डेक्स्टॉप डेट भी हो सकता है और अभी कीबोर्ड नहीं चलने वह इसे आफ़ान पर लटक रहा है इसकी दूदिदा भी दूर हो जो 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 दो जो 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 सब्सक्राइब कर दिए और भुझ मैं ती है